सुप्रभात प्रिय विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर इकबाल से आचार्य इतिहास विभाग राजकीय महाविद्यालय झालावाड़, प्राचीन भारतीय इतिहास की कक्षा में आपका स्वागत। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ समुद्रगुप्त के बारे में, जो कि गुप्त वंश का एक पराक्रमी और महान सम्राट हुआ और समुद्रगुप्त का प्राचीन भारत के इतिहास में अत्यंत उच्च और गौरवपूर्ण स्थान है। उसने अपनी सैनिक प्रतिभा के बल पर एक विशाल साम्राज्य स्थापित किया और सम, समस्त भारत में अपनी वीरता का प्रभाव जमाया। विद्यार्थियों, उसकी सैनिक सफलताओं के कारण उसे भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। बहुत सी बार प्रतियोगी परीक्षाओं में आपसे पूछा जाता है कि भारत का नेपोलियन किस शासक को कहा गया है, तो आपका उत्तर होगा समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त ने छोटे-छोटे राज्यों को जीतकर एक सुदृढ़ और विशाल साम्राज्य का निर्माण किया और भारत को राजनीतिक एकता प्रदान की। इसीलिए डॉक्टर वी ए स्मिथ कहते हैं कि समुद्रगुप्त भारतीय इतिहास का एक अत्यंत महत्वपूर्ण तथा गुण संपन्न सम्राट था। विद्यार्थियों, समुद्रगुप्त के बारे में हमें अनेक साधनों से जानकारी मिलती है, जिसमें प्रमुख है प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख, एरण अभिलेख, गया ताम्रपत्र लेख, नालंदा ताम्रपत्र लेख। प्रयाग के जो अशोक स्तंभ है प्रयाग का, उस पर उत्कीर्ण अभिलेख के रचयिता हरिषेण थे, जो उसके एक उच्च पदाधिकारी थे। और समुद्रगुप्त को जानने का या समुद्रगुप्त के इतिहास को जानने का हमारा जो प्रमाणिक स्रोत है वह है प्रयाग प्रशस्ति, ऐसा मानना है डॉक्टर आर सी मजूमदार का। विद्यार्थियों, अब हम बात करेंगे समुद्रगुप्त के प्रारंभिक जीवन के बारे में। तो समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त प्रथम का पुत्र था। प्रयाग प्रशस्ति से हमें ये पता चलता है कि वह बचपन से ही होनहार था। उसने अस्त्र शस्त्रों की शिक्षा प्राप्त की थी। चंद्रगुप्त प्रथम ने उसे अपने अन्य पुत्रों में योग्यतम समझकर अपना उत्तराधिकारी घोषित किया और आशीर्वाद देते हुए कहा, इस पृथ्वी की रक्षा करो। अब हम चर्चा करते हैं समुद्रगुप्त के शासनकाल के बारे में। तो विद्यार्थियों, समुद्रगुप्त का राज्याभिषेक कब हुआ, यानी उसका राज्यारोहण कब हुआ, उसकी निश्चित तिथि जो है हमारे पास उपलब्ध नहीं है। डॉक्टर आर डी बनर्जी 328 ईस्वी बताते हैं, इसमें 330 से 375 ईस्वी तक उसका शासनकाल बताता है। वहीं डॉक्टर आर एस त्रिपाठी जो है उनका मानना है कि 335 ईस्वी से 375 ईस्वी तक समुद्रगुप्त ने शासन किया और इसी को जो है हम महत्व देते हैं, यानी समुद्रगुप्त का शासनकाल कितना हुआ, 335 ईस्वी से लेकर 375 ईस्वी। अब हम बात करें समुद्रगुप्त के राजनीतिक आदर्श की, यानी समुद्रगुप्त का राजनीतिक आदर्श क्या था, किन सिद्धांतों पर चलकर वो अपना शासन चलाना चाहता था। तो विद्यार्थियों, वह संपूर्ण भारत में एक चक्रवर्ती राज्य स्थापित करना चाहता था। डॉक्टर राजबली पांडे इसीलिए कहते हैं कि समुद्रगुप्त का आदर्श भारत के प्राचीन क्षत्रियों का परंपरागत आदर्श दिग्विजय और भारत का राजनीतिक एकीकरण था। विद्यार्थियों, समुद्रगुप्त एक दूरदर्शी और महत्वाकांक्षी शासक था। वह छोटे-छोटे राज्यों को समाप्त कर एक मजबूत और विशाल साम्राज्य स्थापित करना चाहता था और संपूर्ण भारत को राजनीतिक एकता के सूत्र में बांध देना चाहता था। अतः उसने चंद्रगुप्त की दिग्विजय नीति का अनुसरण किया।
इसीलिए डॉक्टर पांडे कहते हैं कि उसने अशोक की शांतिवादी नीति और धर्म विजय की अवहेलना करते हुए उसी के स्तंभ पर अपने साम्राज्यवादी आदर्श और दिग्विजय की प्रशस्ति अंकित कराई। अब चर्चा हम करते हैं समुद्र की प्रारंभिक विजय के बारे में। समुद्रगुप्त जब राजा बना, उस समय उत्तरी भारत में उसके प्रबल शत्रु थे, ऐसे जिनका सामना उसे करना था। प्रथम उसमें था पाटलिपुत्र का कोटकुल तथा दूसरा था मथुरा और पद्मावती का नागवंशी राजा, जो कोटकुल का ही संबंधी भी था। प्रयाग प्रशस्ति ये कहती है कि समुद्रगुप्त ने अच्युत और नागसेन को समाप्त कर दिया, फिर कोटकुल नरेश को भी सरलता से हराकर पाटलिपुत्र पर अधिकार कर लिया। पाटलिपुत्र गुप्त राजाओं की राजधानी बन गया। इसकी प्राप्ति से गुप्त राजाओं की राज, जो साम्राज्यवादी भावना है वो और अधिक प्रबल हो गई और इस विजय से समुद्रगुप्त की दिग्विजय नीति की शुरुआत विद्यार्थी होती है। इसीलिए पाटलिपुत्र विजय गुप्तों के इतिहास में एक क्रांतिकारी घटना मानी जाती है। डॉक्टर पांडे कहते हैं कि पाटलिपुत्र विजय गुप्तों के इतिहास में एक क्रांतिकारी घटना थी। इसकी प्राप्ति से उनकी साम्राज्यवादी आकांक्षाएँ और जागृत हो गई। विद्यार्थियों, दिग्विजय नीति यानी अपने से कमजोर राज्यों को जो है अपने राज्य में शामिल करना, यानी साम्राज्य प्रसार करना। तो जैसा कि हमने कहा कि शत्रुओं की परंपरागत जो नीति रही है दिग्विजय की नीति, और समुद्रगुप्त ने भी उसको अपनाया। तो चूँकि समुद्रगुप्त एक साहसी योद्धा और महान विजेता था, उसके द्वारा किए गए समस्त सैनिक अभियानों का ज्ञान या जानकारी हमें प्रयाग प्रशस्ति से होती है। हरिषेण ने इसमें तिथि क्रम तो नहीं दिया है विद्यार्थियों, लेकिन उसने विजय विवरण में भौगोलिक क्षेत्रों का ही ध्यान रखा है। तो समुद्रगुप्त की विजयों को हम निम्नलिखित भागों में बांट सकते हैं। सबसे पहले है आर्यावर्त की विजय, आर्यावर्त यानी उत्तरी भारत। तो समुद्रगुप्त ने सबसे पहले आर्यावर्त यानी उत्तरी भारत के नौ राज्यों पर आक्रमण किया और उन्हें जीतकर अपने साम्राज्य में शामिल कर लिया। प्रयाग स्तंभ के अनुसार आर्यावर्त में विजित नौ राजा जो थे उनके नाम निम्न प्रकार हैं। पहला जो है रुद्रदेव, मतिल, नागदत्त, चंद्रवर्मा, गणपति नाग जो कि मथुरा का राजा था, नागसेन पद्मावती ग्वालियर राज्य में नरवर का राजा, नंदी मध्य भारत में, अच्युत बरेली का राजा, बलवर्मा असम का राजा, असम। तो उपरोक्त विजयों से समुद्रगुप्त का राज्य प्रयाग और साकेत से आगे बढ़कर मथुरा और ग्वालियर तक फैल गया। और इस विजय के बाद विद्यार्थियों अब वह आर्यावर्त का चक्रवर्ती नरेश बन गया।
उसकी जो दूसरी विजय है विद्यार्थियों, वह थी आठविक राज्यों की विजय। आर्यावर्त की विजय के बाद समुद्रगुप्त ने विंध्याचल पर्वत के आसपास के अटवी यानी जंगली राज्यों पर विजय प्राप्त की। डॉक्टर फ्लीट के अनुसार ये अटवी राज्य गाजीपुर से जबलपुर तक फैले हुए थे और इस निष्कर्ष की पुष्टि एरन अभिलेख से भी होती है। आटविक का मतलब विद्यार्थियों जो जनजातियाँ हैं, जंगली जातियाँ हैं, उनके लिए ये यूज़ किया गया शब्द। प्रयाग प्रशस्ति के विवरण अनुसार आटविक राजाओं पर विजय प्राप्त कर उन्हें अपना परिचारक उसने बनाया था। इस विजय से समुद्रगुप्त के लिए दक्षिण भारत की विजय का मार्ग प्रशस्त हो गया। विद्यार्थियों, चूँकि उत्तर भारत और दक्षिण भारत के बीच में ये जो जंगल थे, उस समय घने वन थे, वहाँ पर ये अटवी राज्य थे और जब इनको जीत लिया गया तो समुद्रगुप्त के लिए दक्षिण भारत की ओर बढ़ना आसान हो गया। अब हम बात करते हैं दक्षिणापथ विजय की। दक्षिणापथ यानी दक्षिण भारत। तो मगध में अपनी शक्ति संगठित करने के बाद समुद्रगुप्त ने दक्षिण भारत की विजय के लिए अभियान शुरू किया। दक्षिण भारत के ऊपर आक्रमण का उद्देश्य, जैसा कि प्रयाग प्रशस्ति में कहा गया है कि दक्षिण के राजाओं से समुद्रगुप्त केवल अपना स्वामित्व और प्रभुत्व स्वीकार कराना चाहता था। समुद्रगुप्त ने दक्षिण भारत के बारह राजाओं को पराजित किया। इन राजाओं के नाम और राज्य निम्न प्रकार है। पहला है कौशल का महेंद्र, महाकांतर का व्याघराज, कोराल का भंटराज, यानी पहले हम राज्यों के नाम बता रहे हैं जैसे कौशल, महाकांतर, कोराल आदि। पिष्टपुरी का महेंद्रगिरी, कोटूर का स्वामीदत्त, एरंडपल का दमन, कांची का विष्णुगोप जो कि पल्लव वंश का था, अमुक्त नीलराज, अमुक्त का नीलराज, वेंगी का हस्तीवर्मा, पालक का उग्रसेन, देवराष्ट्र का कुबेर, कुस्थलपुर का धनंजय। विद्यार्थियों, समुद्रगुप्त ने इन राज्यों के साथ सर्व दक्षिणापथ राजग्रहण मोक्षानुग्रह की नीति अपनाई, यानी सारे दक्षिणापथ को जीता, राज्य को ग्रहण कर लिया और उनको अनुग्रह दे करते हुए मोक्ष प्रदान कर दिया, यानी उनके राज्य उन्हीं के पास रहने दिए। तो विद्यार्थियों, समुद्रगुप्त ने दक्षिण की विजय में धर्म विजय की नीति अपनाई। उसने दक्षिण भारत के इन राजाओं को पराजित कर उनके राज्यों को अपने साम्राज्य में शामिल नहीं किया, उनके साथ उदारता का व्यवहार किया और उनके राज्य वापस लौटा दिए गए। उसका ये निर्णय उसकी दूरदर्शिता का काम था, क्योंकि पाटलिपुत्र की गद्दी पर बैठकर दक्षिण भारत के प्रदेशों पर नियंत्रण करना बहुत कठिन काम था। इन राजाओं ने समुद्रगुप्त की अधीनता मान ली और उसे वार्षिक कर देना स्वीकार कर लिया। तो विद्यार्थियों, जब आप आगे हम पढ़ेंगे मध्यकालीन भारत द्वितीय वर्ष में, तब हम देखेंगे अलाउद्दीन खिलजी ने भी इसी नीति का अनुसरण किया और उत्तरी भारत के राज्यों को अपने अधीनस्थ बनाया, जबकि दक्षिण भारत के राज्यों को कर वसूल करके और उनको अधीनता स्वीकार करके उनका राज्य चलाने के लिए स्वतंत्र छोड़ दिया। और यही नीति पूर्व में समुद्रगुप्त ने अपनाई थी। अब हम बात करते हैं आर्यावर्त के द्वितीय अभियान की। चूँकि समुद्रगुप्त दक्षिण को जीतने के लिए लंबे समय तक उत्तर भारत से अनुपस्थित रहा और ऐसी स्थिति में उत्तर भारत के राजाओं ने पुनः अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। अतः जब दक्षिणापथ को जीतकर वे लौटा तो समुद्रगुप्त को आर्यावर्त के राजाओं के खिलाफ दूसरा अभियान करना पड़ा। समुद्रगुप्त ने शक्ति के द्वारा उनका विनाश भी किया और उनके राजाओं को अपने साम्राज्य में मिला लिया। उसकी ये नीति समय के अनुकूल थी। दक्षिण भारत के एक छत्र राज्य पराजित करने के लिए आर्यावर्त के छोटे छोटे राज्यों को पुनः जीतना उसके लिए जरूरी था, इसलिए उसने आर्यावर्त के राजाओं के खिलाफ दूसरा अभियान किया। अब बात हम करते हैं सीमावर्ती राज्यों और गणराज्यों पर विजय की। समुद्रगुप्त की विजयों और सैनिक शक्ति से डरकर जो सीमावर्ती राज्य थे, गुप्त साम्राज्य के यानी सीमाओं पर स्थित जो छोटे छोटे राज्य थे और जो गणराज्य थे, उन्होंने बिना युद्ध किए ही विद्यार्थियों समुद्रगुप्त की अधीनता को स्वीकार कर लिया। ये राज्य समुद्रगुप्त को सब प्रकार के कर देते थे, उसकी आज्ञाओं का पालन करते थे तथा व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होकर समुद्रगुप्त के समक्ष अभिवादन करते थे। ये सीमावर्ती राज्य निम्नलिखित थे: समतट, द्रवाक, कामरूप, नेपाल, कुर्तपुर और गणराज्य हैं उनके नाम निम्न प्रकार हैं: मालव, अर्जुनायन, योद्धे, माद्रक, आभीर, प्रार्जुन, सनकानिक, काक और खरपरिक। अब हम बात करते हैं विदेशी राज्यों के साथ संबंधों की। तो विद्यार्थियों, समुद्रगुप्त की विजयों और शक्ति को देखते हुए अनेक विदेशी राज्यों राज्यों ने समुद्रगुप्त से मैत्री संबंध स्थापित किया। हरिषेण ने प्रयाग प्रशस्ति में कुछ विदेशी शक्तियों का उल्लेख किया है, जिन्होंने समुद्रगुप्त को आत्मसमर्पण करना यानी आत्मनिवेदन, कन्याओं का उपहार देना तथा गरुड़ मुद्रा यानी गुप्तों की राजकीय मुद्रा से अंकित उसके आदेशों को अपने अपने शासन क्षेत्रों में प्रचलित करना स्वीकार कर लिया था। प्रयाग प्रशस्ति के अनुसार ये विदेशी राज्य निम्नलिखित थे। प्रथम, उत्तर पश्चिमी भारत, जो कि काबुल घाटी और पंजाब के कुषाण यहाँ पर शासन कर रहे थे। दूसरा है शक, जो कि पश्चिम भारत के शक थे। तीसरा है मुरुण, जो लगमान में राज्य करते थे। चौथा है सिंहल, इसमें श्रीलंका के राजा मेघवर्ण ने अपना एक दूत समुद्रगुप्त के पास उपहार लेकर भेजा था और बौद्ध गया में यात्रियों की सुविधा के लिए एक विहार बनवाने की आज्ञा मांगी थी। समुद्रगुप्त ने सहर्ष आज्ञा दे दी। अतः मेघवर्ण ने महाबोधि संघाराम नामक भव्य विहार निर्मित यहाँ पर करवाया। इससे सिंहल नरेश यानी सिंहल राजा और समुद्रगुप्त के मैत्री संबंध की प्रमाणिकता साबित होती है। इसके अलावा अन्य सर्वद्वीप जो थे उनको भी उसने जीता और इन सर्वद्वीप का तात्पर्य है जावा आदि द्वीपों से है, जहाँ ब्राह्मणों और बौद्धों ने भारतीय उपनिवेश स्थापित किए थे। उपरोक्त समस्त राजाओं के साथ समुद्रगुप्त के अच्छे संबंध थे। संभव है कि जो सासानी सम्राटों के भय से उन्होंने समुद्रगुप्त से मित्रता की हो। तो विद्यार्थियों ये रही समुद्रगुप्त की दिग्विजय की नीति। और इसके बाद हम देखें कि समुद्रगुप्त का साम्राज्य विस्तार कहाँ तक फैला। तो समुद्रगुप्त की दिग्विजय नीति के परिणाम स्वरूप संपूर्ण उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल का कुछ भाग तथा मालवा का कुछ भाग गुप्त साम्राज्य के अंतर्गत आ गया। इस साम्राज्य की पूर्वी सीमा पर स्थित पाँच राज्य और पश्चिमी सीमा पर स्थित चार गणराज्य थे जो समुद्रगुप्त की अधीनता मानते थे तथा उसे कर देते थे। इसके अलावा मध्य भारत के आठविक राज्य, दक्षिणापथ के बारह राज्यों ने भी समुद्रगुप्त की अधीनता स्वीकार की थी। अफ़गानिस्तान, पंजाब, लंका और दक्षिण पूर्वी एशिया के अनेक द्वीपों के साथ समुद्रगुप्त के मैत्रीपूर्ण संबंध थे। डॉक्टर आर सी मजूमदार के अनुसार समुद्रगुप्त के राज्य में कश्मीर, पश्चिमी पंजाब, पश्चिमी राजपूताना, सिंध और गुजरात के अलावा सारा उत्तरी भारत शामिल था। छत्तीसगढ़, उड़ीसा के पहाड़ी प्रदेश और पूर्वी तट पर दक्षिण में चिंगलपुट और संभवतः कुछ आगे तक का प्रदेश भी उसके राज्य में शामिल थे। इसीलिए डॉक्टर आर के मुखर्जी कहते हैं कि समुद्रगुप्त ने अपना साम्राज्य पूर्व में ब्रह्मपुत्र तक, यानी ब्रह्मपुत्र नदी तक, दक्षिण में नर्मदा तक और उत्तर में हिमालय तथा कश्मीर तक बढ़ाया। तो विद्यार्थियों, हम देखते हैं कि समुद्रगुप्त एक पराक्रमी राजा था, एक अच्छा सेनानायक था और अपनी कूटनीतिज्ञता और योग्यता के बल पर उसने एक विशाल साम्राज्य का निर्माण किया और भारत में उत्तर और दक्षिण में फैले हुए छोटे-छोटे राज्यों को एकता के सूत्र में बांधा। धन्यवाद।